Hi welcome my friends and my dear student, मैं Santosh Kumar Patel और आप देख रहे हैं TECHNO plus study. आज आपके सामने मैं एक वन शॉट वीडियो लेकर आया हूँ जो कि आपके एग्जाम के लिए जरूर, क्योंकि एग्जाम आ गया है, आप वन शॉट जरूर देख लीजिए। मैं वन शॉट की वीडियो बहुत बना रहा हूँ, आप जरूर सभी वीडियो देखते रहिए। और अगर अच्छा लगे ना तो और बता दीजिएगा मैं किस टॉपिक पर वन शॉट बना दूँ जिससे कि आपको कवर हो जाए, सिद्धांत आपका याद नहीं करना पड़ेगा, बस आपको सीखना है, समझना है कॉन्सेप्ट क्या है, बस और कुछ नहीं। मैं भी याद नहीं कराऊंगा और न लिखूंगा ज़्यादा इसमें, बस आपको समझा दूंगा। देखिए मेंडल ने आपके कुछ नियम दिए थे, वही आज यहाँ पर समझाने वाला हूँ। मेंडल का आनुवंशिक नियम, आनुवंशिक मतलब यही होता है कि जो कि जनक से आपका कुछ लक्षण आपके संतति में आगे वंश में पहुँचता चला जाए तो वही आपका आनुवंशिक लक्षण होता है, वो आनुवंशिक गुण होते हैं। तो आनुवंशिकता यही होती है कि बहुत पहले से, मतलब आपके जनक से ही वंश में प्राप्त होने वाले जो आपके पीढ़ी दर पीढ़ी कुछ गुण मिलने लगते हैं, कुछ चाहे गुण में आपका आकार हो, रंग हो, कुछ भी आपका, चाहे वो जो भी हो, तो वही आपका आनुवंशिकता लक्षण होता है। तो ये तो मेंडल ने दिया था पौधों पर। अब कौन सा पौधा था? मटर का पौधा। मटर के पौधे पर उन्होंने अपना प्रयोग किया और जो कि उन्होंने कुछ कॉन्सेप्ट दिए, कुछ नियम दिए, कुछ सिद्धांत दिए। सिद्धांत क्या था उनका, नियम क्या था? नियम तीन नियम दिए थे, जो कि पहला नियम है एकल लक्षण, मतलब एक लक्षण आपको मिलेगा। इसका मतलब एक लक्षण मिल गया तो इसका मतलब प्रभावित हो गया। अब एक बात मैं यहाँ पर और समझा देता हूँ, जो कि अगर कहीं पर आपको बड़ा दिखाई दे, क्या बड़ा बड़ा आपको दिखाई दे ना, तो समझ लीजिए प्रभावी है। क्या है? प्रभावी है, ठीक है। और अगर छोटा दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब अप्रभावी है। क्या है? अप्रभावी है। तो ये चीज़ और ज़रूर, ये क्यों मैं बता, ये ये सारी चीज़ें मैं क्यों लिखा हूँ, जिससे कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो और सभी कॉन्सेप्ट में समझ होगा। देखिए इसका मतलब कि जब कभी भी आपका जब ये नियम देंगे ना तो सारी चीज़ें का यूज होगा। तो एक लक्षण है प्रभाविता का नियम। प्रभाविता का नियम यही कहता है कि इसमें जब भी आपका वंश में आगे मतलब जो माता पिता होंगे उनसे जो भी प्राप्त होगा, मतलब मटर का पौधा के जो उसका पौधा होगा उसके जो अगले बीज होंगे ना, उसमें से जो लक्षण प्राप्त होंगे, अगर प्रभाविता लक्षण, प्रभाविता का नियम रहेगा तो कुछ इस सिद्धांत पर काम करेगा। मैं परिभाषा यहाँ पर नहीं डिस्कस कर रहा हूँ, बस केवल लेक्चर दे रहा हूँ और आपको यहाँ पर उसका जो फिगर है जो कैसे बनेगा वो चीज़ें यहाँ पर हम आपको समझा देंगे, ठीक है। तो प्रभाविता के नियम में यही है कि जो सभी लक्षण होंगे ना, सभी जो कारक योग होंगे, युग्मनज जो होंगे आपका ना, वो नियंत्रित होता है। क्या होता है? नियंत्रित। उदाहरण के लिए जैसे मान लीजिए आपके में और एक बात है कि जो आपका बड़ा होगा, बड़ा जो होगा ना वो शुद्ध भी होगा। क्या होगा? शुद्ध भी होगा जो बड़ा होगा। इसमें देखिए युग्मज होगा, क्या होगा? युग्मज। अब युग्मज होगा आपका, एक युग्मज भी यूज होगा शब्द में, आप अपने किताब से पढ़ लीजिएगा, युग्मज होगा। युग्मज का मतलब आपका एक्स वाई जैसे हो सकता होता है, तो इसमें आपके दो जीन होंगे। क्या होंगे? दो जीन होंगे, मतलब यहाँ पर दो होंगे, दो गुणसूत्र होंगे। पहला गुणसूत्र अगर ये भी आपका जो भी कैरेक्टर यूज है, जैसे वाई यहाँ पर भी है, वाई यहाँ पर भी है, दोनों कैपिटल में हो, तो इसका मतलब कि वो प्रभावी लक्षण में है, साथ ही साथ शुद्ध है। दोनों अगर आपका जब प्रभावी हो जाए तो समझ लीजिए कि वो शुद्ध है, अगर दोनों नहीं प्रभावित होता है तब आपको अशुद्ध है, मतलब फिर भी प्रभावी आपका एक में ही माना जाएगा, लेकिन शुद्धता आपकी दो में मापी जाएगी। प्रभा-, शुद्धता आपकी दो में मापी जाएगी और ठीक है, और अस-, प्रभावी आपका जो होगा प्रभावी आपका जो होगा वो एक ही जीन में हो जाएगा। ये चीज़ें हमें ध्यान देना। चलिए मैं यहाँ पर पहले प्रभाविता के नियम को बताता हूँ। प्रभाविता के नियम क्या है? तो प्रभाविता का नियम यही था कि इसमें आपके जो, जैसे मैंने मान लीजिए कि आपका शुद्ध लंबा पौधा मैंने ले लीजिए। अब ये बताइए, ये मैंने टी लिखा, क्या लिखा? टी लिखा, और यहाँ पर भी मैंने टी लिखा। अब आप ये, आप खुद बताएंगे कि आपका ये टी टी मैंने लिखा तो क्या लिखा? टी लिखा तो इसका मतलब, टी का मतलब मैंने यहाँ पर लिखा है, कहीं पर लिखा है टी का मतलब नहीं लिखा है, यहाँ पर लिख देता हूँ। ये, ये टी है और ये स्मॉल टी है, बस ठीक हो गया। टी का मतलब लंबा पौधा, मतलब इसको हम लिख सकते हैं कि ये लंबा है, क्या है? लंबा है, ठीक है। दो जीन इसमें है, दो मतलब दो गुणसूत्र, तो दोनों क्या है? दोनों कैपिटल है, तो मतलब दोनों शुद्ध है, तो मतलब दोनों है तो शुद्ध है ना, इसको हम शुद्ध लिख सकते हैं। ये शुद्ध है, लंबा है क्या? पौधे की बात कर रहे हैं तो पौधा लिख सकते हैं, दो शुद्ध लंबे, मतलब क्या लिया है मैंने? शुद्ध लंबा पौधा लिया, इधर इधर शुद्ध लंबे पौधे को लिया और इधर मैं इस स्मॉल टी लिख दिया। अब इस मैंने इस इधर स्मॉल टी लिख दिया तो आपको खुद ही पता चल रहा होगा कि स्मॉल का मतलब होता है बौना, मैं इसको बौना लिख सकता हूँ, ठीक है, यहाँ पर बौना लिख सकता हूँ। अच्छा बौना है तो दोनों बौना है तो इसका मतलब ये भी शुद्ध बौना पौधा है, ये भी क्या है? ये भी शुद्ध, अपने आप में ये भी शुद्ध है, क्योंकि दोनों जब दो कंडीशन हो ना तब भी आपका शुद्ध होगा। दोनों जीन आपके जो हों, दोनों जीन आपके वही सेम हो तब आपका शुद्ध होगा। और एक अगर हो, एक आपका दूसरे कलर्स, मतलब दूसरे कलर्स मैं बना देता हूँ, एक दूसरा हो और एक दूसरा हो तब आपका प्रभावी हो सकता है, केवल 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 प्रभावी होगा, बाकी आपका शुद्ध अशुद्ध की बात उसमें नहीं होगी। दोनों आपका सेम ही हो जाए तो शुद्ध, अगर एक उसमें हो जाता है तो ओनली प्रभावी, मतलब एक गुण आ जाएगा तो समझ लीजिए प्रभावी, प्रभावित, मतलब आपके अंधे हैं तो आपके बेटे में अगर अंधापन आ गया थोड़ा सा भी, पूरी जिसे आप पूरी तरीके से अंधे हो गए हैं, लेकिन आपके बेटे में थोड़ा सा अंधापन अगर प्रभावित हो गया ना, वही बात यहाँ पर हो रही है कि यहाँ पर देखिए शुद्ध बौना पौधा में आपको दोनों दोनों इस मतलब स्मॉल टी मैंने लिखा, स्मॉल टी का मतलब आपका क्या लिखा, बौना लिखा, वहाँ पर सारी चीज़ें मैं दर्शा दिया हूँ पहले से। इन चीज़ों को समझ लेंगे तो आप समझ जाएंगे, पूरा एकदम देखते ही रहिएगा, आपको पूरा आप तीनों नियम मैं समझा दूंगा। तो यहाँ पर ये पौधा लिख सकते हैं क्योंकि पौधे की बात हो रही है, तो ये आपका पौधा हो गया। ये शुद्ध लंबा पौधा है, शुद्ध बौना पौधा। कैसे इसका हम क्या करेंगे, क्रॉस करवाएंगे। इसका हम क्या कराएंगे, क्रॉस करवाएंगे। यहाँ पर हम क्रॉसिंग करवा रहे हैं तो क्रॉसिंग करवाएंगे तो टी और इधर का टी, एक टी और ये टी, दोनों को मिलाइए, यहाँ पर बना ये का आपका ये वाला टी। देखिए इधर से कैपिटल टी, इधर से स्मॉल टी, ये आपका बना, ये बना, ठीक। और इधर से मैं लेता हूँ ये वाला, तो क्या बनेगा, ये बनेगा। इसको मैंने इससे में, इसको मैंने इससे बनाया। अगर आपको ये वाला इससे आपने कराया, ये वाला इससे भी कराएंगे तब भी तो आपका वही बनेगा, तब भी तो वही बनेगा। या तो आप क्या करिए, इसको आप इससे करवाइए, मतलब इससे, तब भी आपका वही बनेगा, चाहे जिसे करवाइए। मतलब इसमें हमें क्या मिल रहा है, देख रहे हैं तो हमें कैपिटल टी स्मॉल टी, मतलब यही मिल रहा है, सीधी बात यही मिल रहा है। तो अब आप ये बताइए इसमें ये टी क्या है, ये टी क्या है, टी आपको मिल रहा है कि ये टी जो है आपका लंबा है, टी जो है ये लंबा है, मतलब लंबा है, ये लंबे मैंने लिख दिया। और ये जो टी है ये क्या है, ये आपका बौना है। लेकिन लंबा जब आ गया, ये टी को मैंने क्या लिखा था, बड़ा हो तो प्रभावी होगा, और जब प्रभावी हो जाएगा तो प्रभाविता माना जाएगा, अप्रभावी मतलब आपके अंधापन आ गया तो क्या आप शुद्ध माने जाएंगे, आपके अंदर बीमारी आ गई तो क्या आप निरोगित माने जाएंगे, मतलब आपके अंदर आपके मलेरिया रोग आपके पिता में है मान लीजिए, तो आपके अंदर भी मलेरिया का थोड़ा सा लक्षण आ गया तो क्या आप निरोगित माने जाए, आप तो मलेरिया रोगित माने जाएंगे ना। मतलब यही समझिए जब प्रभाव तो इसमें आप देख रहे हैं कि आपका एक आपका कैपिटल टी, और कैपिटल टी के लिए हमने बताया है यहाँ पर आपका लंबा और स्मॉल टी के लिए बौना, कैपिटल टी के लिए लंबा और स्मॉल टी के लिए बौना, तो इसका मतलब कि यहाँ पर लंबापन हो रहा। अब ये सोचिए कि जो कोई लंबा जब हो गया तो बौना कैसे हो सकता है, मतलब इसमें प्रभावी लक्षण आ गया, तो इसे बौना नहीं लिख सकते हैं, इसे क्या लिखेंगे, लंबा ही लिखेंगे। तो हम इसमें क्या लिखेंगे, सीधा सीधी बात है कि आपको इसमें लंबा पौधा लिखेंगे, क्या लिखेंगे, लंबा पौधा, ठीक है। अब दोनों जीन, इसमें जो दो जीन हैं आपके, दोनों अगर आपका कैपिटल में होता तो शुद्ध बौना होता, दोनों अगर होता तो इसमें शुद्ध बौना होता आपका। ये चीज़ आपको पहले ही मैंने बता दिया था, ठीक है, कि दोनों अगर होता तो आपका शुद्ध बौना होता, ठीक है। तो यहाँ पर आपका लंबा पौधा हुआ, ठीक है, और कैसा हुआ, संकर हुआ, कैसा हुआ, संकर हुआ, संकर मतलब हाइब्रिड हुआ, दोनों हुआ। अब इसमें जब हम लिखेंगे सिद्धांत को तो क्या लिखेंगे कि इसमें देखिए एक आपका कैपिटल टी आया, एक आपका स्मॉल टी आया। कभी-कभी कैपिटल टी जो है ना, इसको आप लाल के लिए यूज कर सकते हैं, किसके लिए, लाल के लिए मान लीजिए, और इसको आप सफ़ेद के लिए, किसके लिए, सफ़ेद के लिए। तो जब हम कोई मटर का पौधा जब उसमें आपका ये लाल लाल लिए और सफ़ेद सफ़ेद लिए तो हमारा जो मिल के बनेगा लाल और सफ़ेद दोनों प्रकार के पौधे उसमें होंगे। किसमें होंगे, लाल और सफ़ेद दोनों प्रकार के मतलब पौधे उसमें होंगे। तो यही सिद्धांत था उनका प्रभाविता का लक्षण में, प्रभाविता का नियम में एकल लक्षण, मतलब बात ये हुई कि उसमें प्रभावी लक्षण आपका पाया जाएगा। अगर वो उसका पिता अगर लंबा है तो उसमें लंबापन आएगा, मतलब उसका जो पहले प्राथमिक स्तर पर जो एफ वन पीढ़ी होगी यही आपकी एफ वन पीढ़ी मानी जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी एफ वन पीढ़ी यही होगी, इसको आप एफ वन पीढ़ी में दर्ज कर सकते हैं, लिख सकते हैं। फिर इसके बाद हमारा आएगा लक्षणों का पृथक्करण नियम। लक्षणों का पृथक्करण नियम जो आता है ना, इसको आप कैसे करेंगे कि इसमें बात ये है, आपको बोला जा रहा है कि जो ये हमारा ये प्राप्त हुआ, मतलब कैपिटल टी स्मॉल टी और कैपिटल टी स्मॉल टी, इन दोनों का क्रॉस कराएं तो हम कैपिटल टी कैपिटल टी कराएं, ठीक। एक बार इससे इससे हम कराते हैं, एक बार इससे इससे कराते हैं और एक बार इससे इससे कराते हैं, ठीक। तो आपका चार, दो इसमें से हो गया, दो इसमें से, एक इसमें से बच रहा है, मतलब एक बार इसमें से बच रहा है, ठीक है। अब कैपिटल टी कैपिटल टी होगा तो आपका कैपिटल टी होगा, ठीक। और यहाँ पर देखिए ये स्मॉल टी ये कैपिटल टी, तो इस कैपिटल टी प्रभावी लक्षण पहले लिखेंगे, जो प्रभावी लक्षण है कैपिटल टी पहले लिखेंगे। फिर इसमें देखते हैं ये कैपिटल टी स्मॉल टी यानी कैपिटल टी और स्मॉल टी ये हो गया, इसमें भी कैपिटल टी और स्मॉल टी, ठीक है। ये तो ये हमें क्या देखने को मिल रहा है कि इसमें देखते हैं तो इसमें देखिए आप, सॉरी इसमें स्मॉल टी स्मॉल टी है, ये दोनों स्मॉल टी हैं, ये दोनों स्मॉल टी हैं, ये दोनों स्मॉल टी हैं, ठीक है। तो क्या हमें देखने को मिला, इसमें प्रभावी लक्षण कितने में मिल रहा है, प्रभावी लक्षण इसमें है, प्रभावी लक्षण इसमें है और प्रभावी लक्षण इसमें है। मतलब देख रहे हैं तो तीन में आपका प्रभावी लक्षण है और एक में आपका अप्रभावी लक्षण है, तो ये अनुपात इसमें आपको देखने को मिलता है, ये अनुपात इसमें, ठीक है। तो आपका ये इसमें देखिए ये आपका लंबा होगा, ये आपका लंबा है, लेकिन आपको देख रहे हैं तो इसमें भी लंबापन आया है, इसमें भी लंबापन, पर ये शुद्ध बौना, ये शुद्ध लंबा, ये शुद्ध बौना। एक चीज़ यही में मिला कि यहाँ पर शुद्ध लंबा पौधा मिला, यहाँ पर शुद्ध बौना मिला, शुद्ध बौना मिला, ठीक है, शुद्ध बौना मिला। तो ये चीज़ हमें देखने को मिल रहा है। इसमें आपका प्रभावी लक्षण पूरी तरीके से पा गया है, इसमें आपका प्रभावी है ये वाला प्रभावी, और ये आपका अप्रभावी है, ये क्या है आपका अप्रभावी है, ठीक है। तो मैंने ये सारी चीज़ें पहले यहीं पर दर्शा दिया है कि दोनों जो भी हो, दोनों अगर बड़ा हो तो शुद्ध प्रभावी होगा, शुद्ध भी होगा, और दोनों अगर आपका छोटा होगा तो अप्रभावी होगा। ये मैंने पहले ही बता दिया था। तो बताइए इसमें क्या कन्फ्यूजन कोई, तो ये तीन अनुपात एक में होगा, ये आपका पृथक्करण का नियम किस में होगा, तीन अनुपात एक में होगा। बस आपको इसको ध्यान में रखना है, ठीक है। दूसरा काम ये भी कर सकते हैं, इसको आप तीन अनुपात एक में दे सकते हैं। तीसरा काम मतलब इसमें जो और कंडीशन होगी, अगर देखा जाए तो इसमें आपका इस अनुपात में बांट सकते हैं। देखेंगे कि ये दो, देखिए ये वाले दो, ये वाले दो आपका सेम ही है, कैपिटल टी स्मॉल टी, और ये वाला आपका शुद्ध शुद्ध लंबा, ये वाला आपका शुद्ध बौना, एक एक शुद्ध लंबा है, एक शुद्ध बौना है, और ये दो जो है ना, ये आपका अप्रभावी लक्षण में, मतलब प्रभावी लक्षण में आपका बौना और छोटा, मतलब बड़ा और दोनों है, मतलब दोनों में, तो ये एक अनुपात दो अनुपात एक में आपका ये होगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको जहाँ तक है आप समझ गए होंगे। ऐसे ही आपको अनुपात दर्शाना है, बाकी सिद्धांत आप लिख लेंगे। अब बचता है आपका अपव्यूहन का नियम। किसका नियम? अपव्यूहन का नियम, जो कि आपको बहुत ही लोगों को हार्ड पड़ जाता है। ये पहला नियम, ये दूसरा नियम, और यहीं पर मैं तीसरा नियम देता हूँ। क्या नियम? तीसरा नियम। ध्यान दीजिएगा, मैं यहाँ पर इतने में आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर एक बॉक्स आपको खींचना है, ठीक, तो ये हो गया। अब इसमें तीन लाइन और खींचना है बीच बीच में, करेक्ट, ठीक है। तीन लाइन खींचने से पहले आप एक प्लस इसमें खींचे, बीचों बीच, बीचों बीच एक लाइन, करेक्ट, एक एक लाइन इसके बीच में, शायद आप बना भी लेंगे, अब कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। बन गया। कितने खाने आपके? तीन लाइन के लिए चार खाने बनेंगे, तो चार चार आठ चार बारह चार सोलह खाने बन रहे हैं इस तरीके से। अब इसको जो अपव्यूहन के नियम में हमें क्या करना है मैं बता रहा हूँ आपको। इसमें हमें चलना है अपव्यूहन के नियम में ए वाला कैरेक्टर, are और वाई वाला चलना है। क्या चलना है? आर और वाई वाला। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम एक वाई बड़ा वाला, फिर एक वाई बड़ा वाला, एक वाई बड़ा वाला, फिर एक वाई बड़ा वाला, फिर एक वाई छोटा वाला, फिर एक वाई छोटा वाला, फिर एक वाई छोटा वाला, दोनों काम हो गए, सेम हो गया। अब इसमें देखते हैं, जैसे हमने उधर बनाया वैसे हम इधर बनाए, एक वाई बड़ा वाला, एक वाई बड़ा वाला, एक वाई छोटा वाला और एक वाई छोटा वाला, ठीक है, बात को समझ गए ना। अब इसके साथ हमें जो मिलाना है, हमें देखिए ये बड़ा है ना, तो एक बार इससे हम बड़ा, अब आ, क्यों वाई तो हम ले लिए, अब हम आर की, वाई और आर की हमें इसमें, वाई और आर की हमें यही चीज़ हमें लिखना है इसमें, ठीक है, यही कॉम्बिनेशन इसमें हमें करना है। एक मतलब इसको हम इस तरीके से लिख देते हैं, समझने के लिए आप समझ जाएंगे। इसमें हम क्या करने वाले हैं, एक तो हम गोल पीला लेंगे, क्या लेंगे, एक तो हम गोल पीला लेंगे, प्लस उसके साथ हम मिलाएंगे झुर्रीदार, क्या झुर्रीदार, गोल पीला झुर्रीदार हरा, झुर्रीदार हरा, ये लेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ हमें पता है, ये आपका प्रभावी होगा, ये आपका प्रभावी होगा और ये आपका अप्रभावी होगा। ध्यान दीजिएगा, ये आपका अप्रभावी होगा। अब ये बताइए, गोल पीला है तो गोल पीला है तो इसमें गोल होगा, राउंड होगा, और उसके बाद पीला है तो बड़ा बड़ा वाई, बड़ा बड़ा वाई, इस तरीके से। और इसको हम कॉम्बिनेशन करेंगे, स्मॉल are तो small R, small R, small Y, small Y, ये चीज़ हम करेंगे। तो वही चीज़ हमने यहाँ पर लिखा।
इसको, इसको ए, एक आर एक आर ऐसे ऐसे मैच करेंगे, इसको इसमें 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 से सेम चलता है। बड़ा वाई है, बड़ा वाई के साथ हम एक बड़ा आर लेंगे, ठीक है। फिर बड़ा वाई के साथ हम एक स्मॉल are लेंगे, एक छोटा वाई के साथ हम एक बड़ा आर लेंगे, एक छोटा वाई के साथ हम एक छोटा आर लेंगे। एक बार बड़ा एक छोटा, एक बार एक बड़ा एक छोटा, एक बार छोटा बड़ा। ये बड़ा है तो एक बार बड़ा, फिर एक बार छोटा, फिर एक बार बड़ा, फिर एक बार छोटा। बात तो समझिए पूरी तरीके से। पहले बार बड़ा वाई बड़ा वाई छोटा वाई छोटा वाई, बड़ा वाई बड़ा वाई छोटा वाई छोटा वाई, दो बार बड़ा वाई दो बार छोटा वाई। इस करने के बाद एक बार बड़ा आर, फिर एक बार छोटा आर, फिर एक बार बड़ा आर, फिर एक बार छोटा, मतलब ऐसे करना है आपको, बन जाएगा। अब इसको मिलाना कैसे होगा ये चीज़ देखते हैं। देखिए इसमें का आपका वाई है, इसको हम काले से क्या नीले से बनाएं, काले से बना दे रहे हैं। देखिए इसमें का बड़ा वाई, ठीक, और इसमें का बड़ा आर, मतलब एक वाई होगा एक आर होगा। ध्यान दीजिएगा एक वाई तो एक आर, पहला जीन दूसरे जीन से क्रॉस होगा, एक वाई एक आर, एक वाई एक आर, ठीक, और एक आर तो एक आर, दोनों मतलब देखिए एक वाई एक आर तो एक वाई एक आर, पहले वाई फिर आर, ठीक, ऐसे हमने लिख दिया। या पहले आप संरचना दे सकते हैं, मतलब उसका आकार या रंग, दोनों में से एक दीजिए, ये हो गया। इसमें देखिए एक आपका वाई है, ठीक है, और इधर से आप अगर देखते हैं तो इधर आपका आर है, मतलब इधर बड़ा वाई बड़ा आर, बड़ा वाई बड़ा आर है, तो इस तरीके से बड़ा वाई बड़ा आर। इधर आपका, इधर आपका बड़ा वाई, देखिए बड़ा वाई बड़ा आर, छोटा वाई वो बड़ा वाई छोटा आर, बड़ा वाई छोटा आर, तो बड़ा वाई छोटा आर, ठीक है। पहले हम वाई ले रहे हैं तो वाई ले लीजिए, फिर हम आर ले रहे हैं, बस यही चीज़। हम पहले वाई ले रहे हैं फिर आर ले रहे हैं, ऐसे ही चल रहे हैं। तो इसमें देखिए पहले वाई क्या है, पहले वाई इसमें छोटा है, पहले वाई इसमें क्या है, छोटा है, तो हम इसमें छोटा वाई ले लेंगे, ठीक है, इसमें हम छोटा वाई ले लेंगे, छोटा वाई। फिर इसमें क्या है, बड़ा आर है, इसमें हम बड़ा आर ले लेंगे। फिर इसमें छोटा आर है, ठीक है, इसमें क्या है, इसमें देख रहे हैं तो वाई की तरफ देखें, मतलब एक वाई तो दूसरा आर, जैसे कि ये वाई है, ये आर है, ये वाई है, ये आर है, तो इसका इससे, इसका इससे, मतलब वाई को आर चाहिए तो वाई को आर चाहिए। उसी तरीके से इसमें का मैंने वाई लिया तो इसमें का आर लिया, अब इसमें का वाई होगा इसमें का आर, दोनों मतलब बड़े बड़े में है तो दोनों बड़े बड़े में होंगे, ठीक, सेम वही चीज़ हो गया। इसमें चलते हैं वाई और इसमें मतलब वाई छोटा है, इसमें वो भी छोटा है, दोनों छोटे हैं, तो वाई छोटा वो आर भी छोटा। इसमें का वाई देखते हैं बड़ा है, इसमें का गड़बड़ कुछ किए, इसमें चल रहे थे, इस लाइन में, जिस लाइन में चले, इस लाइन में है और इस लाइन में है, इधर से इसको देखो, इधर से इसको देखो, तो ये गड़बड़ हो जाता है। स्मॉल वाई, स्मॉल वाई है, ठीक है, बड़ा आर है, इधर आपका बड़ा स्मॉल वाई, बड़ा वाई, बड़ा वाई, छोटा आर है, इस तरीके से है। ऐसे ही इसमें भरते जाएंगे तो हम भरते चल रहे हैं, अब जल्दी जल्दी भर देंगे, आप समझते जाइएगा। देखिएगा इधर से वाई, इधर से आर, इधर से वाई, इधर से आर, तो ये क्या हो जाएगा, इसमें का मतलब इसमें का बड़ा, इसमें का ये बड़ा हो गया और इसमें का ये छोटा हो गया, बड़ा वाई, बड़ा वाई, बड़ा वाई, लेकिन हमें वाई को आर से करना है, तो बड़ा वाई स्मॉल are, बड़ा वाई स्मॉल are, इसमें का वाई, इसमें का आपकी बार देखते हैं, वाई बड़ा है और आर भी बड़ा है और आर भी बड़ा है, बड़ा वाई why are, मतलब सेम चीज़ है। तो इस तरीके से हम लिखते जाएं तो हम जल्दी जल्दी लिख दे रहे हैं Y R Y R. Sorry, मैं इसको जैसे मैं पढ़ा रहा था, एक बार लाइट चली गई और उसके बाद जैसे मैं इसको पढ़ा रहा था रिकॉर्डिंग लगाया, रिकॉर्डिंग ठीक से हुई नहीं, तो मैं पूरा पढ़ा दिया, देखने के बाद पता चला रिकॉर्डिंग हुई नहीं। फिर भी मैं एक बार अपव्यूहन का नियम समझा देता हूँ। यहाँ पर मैं ये चीज़ आपको समझाया था, इसको अगर आप समझे होंगे तो यहाँ पर मैंने क्या बताया था, ये वाला माँ एक बार पूरा देख लीजिएगा। ये तो सेकंड पीढ़ी में जो था, सेकंड पीढ़ी में मैंने बताया था जो आपको अपव्यूहन पीढ़ी मिली, इसको इसको क्रॉस किए तो मैंने एक टी से टी को मिलाया, एक छोटा एक बड़ा टी, इसमें से एक मतलब ये वाला जीन, एक ये वाला जीन लिया तो एक ये वाला जीन लिया, फिर एक ये वाला जीन लिया तो एक ये वाला, इस जीन को मैंने इन दोनों से कॉम्बिनेशन करा, इस जीन को मैंने इन दोनों से कॉम्बिनेशन करा, तो आपको ये प्राप्त हुआ। जिसमें देख रहे हैं कैपिटल टी में, कैपिटल टी मतलब लंबा, क्योंकि आपको पता है जब बड़ा हो गया तो जब कोई चीज़ बड़ा ही हो गया तो उसमें लंबा ही होगा ना, ठीक। और उसके बाद जब कोई चीज़ छोटा हो गया ना, छोटा हो गया जब, तो उसमें आप समझ लीजिए कि जब पूरा का पूरा छोटा हो गया, मतलब कोई बड़ा है ही नहीं उसमें, तो आपका बौना ही होगा। तो इसमें देखते हैं, ये देखो दोनों छोटा हो गया तो ये बौना होगा। शुद्ध, शुद्ध मतलब दोनों जीन, दोनों जीन अगर कैपिटल में हो गए तो इसका मतलब शुद्ध हो गया, और दोनों अगर छोटे में मिल रहे थे मतलब उसमें कोई बड़े का कोई अंश ही नहीं रह गया ना तो वो बौना तो ही होगा। अगर छोट बड़े का कोई अंश नहीं तो बौना रहेगा, और बौने का कोई अंश नहीं रहेगा तो शुद्ध लंबा होगा। इसी तरीके से समझिए, ये आपका बड़ा है टी तो शुद्ध लंबा हुआ, ये छोटा टी है तो ये शुद्ध बौना हुआ। यहाँ पर आपका स्मॉल टी और बड़ा टी दोनों हैं तो इसमें दोनों मिलेगा। यहाँ पर मैंने बताया था कि आप बड़े टी के लिए लाल और छोटे टी के लिए सफ़ेद यूज कर सकते हैं, तो इसका मतलब इसमें सफ-, लाल और सफ़ेद दोनों आपका मिलेगा, दोनों आपको मिलेगा। और ये अनुपात लिखने के लिए देखते हैं तो कैपिटल शुद्ध जो प्रभावी लक्षण है, शुद्ध रूप से शुद्ध प्रभावी लक्षण इसमें से देखिए एक मिल रहा है एक बार, तो एक लिख दिए, ठीक। और एक बार अप्रभावी लक्षण भी रहती, इसको भी एक लिख दिए। यहाँ पर दो बार देखते हैं तो आपका इसमें इस अप्रभावी लक्षण भी है और प्रभावी लक्षण भी, मतलब कैपिटल भी टी भी है और इसमें तो कैपिटल दोनों एक ही तरह है, तो दोनों मतलब दोनों एक ही कंडीशन में इन दोनों को मिलाकर दो लिख दिए, मतलब ये एक बार, ये भी एक बार, ये दो बार, तो वन अनुपात टू अनुपात एक, मतलब एक अनुपात दो अनुपात, इस तरह के रेशियोस मैंने लिख दिया। और इसको भी जो तीन अनुपात एक लिए एक ऐसे लिखा जाए, देखिए कैपिटल टी मतलब दोनों जीन आपका कैपिटल में है, मतलब प्रभावी लक्षण है, और यहाँ पर भी प्रभावी लक्षण एक आ गया तो प्रभावित होगा, क्योंकि जो जो आदमी लंबा हो गया, जो मटर लंबी हो गई वो बौनी अब कहाँ होगी, क्योंकि वो लंबी हो गई ना, तो यहाँ पर भी लंबी हो गई, यहाँ पर टी है तो ये भी लंबा हो गया, दो तीन बार लंबा, ये भी लंबा, ये भी लंबा, मतलब तीन कंडीशन लंबी है इसलिए मैंने यहाँ पर तीन लिखा। और ये कंडीशन ऐसी है कि उसमें लंबा वाला अंश ही नहीं है तो बौना होगा, तो इस तरीके से ये आपका शुद्ध बौना होगा, क्योंकि इसमें शुद्धता शुद्ध बौना है, क्योंकि शुद्धता है बौनेपन की, टी स्मॉल ही है और ये शुद्ध लंबा है क्योंकि इसमें कैपिटल टी है, तो सब लंबा है तो प्रभावी है और बौना है तो अप्रभावी है। एफ टू पीढ़ी होगी, इसी एफ टू पीढ़ी से चलता है फिर वी वन का नियम। अब वी वन का नियम मैंने पहले एक बार बता दिया, क्या करूँ मैं, रिकॉर्ड नहीं हुआ तो। यहाँ पर देखिए मैंने क्या किया है, सारी चीज़ें पहले ही से लिखा था। जब बड़ा आर है तो जब बड़ा आर है तो सब राउंड है, ध्यान दीजिएगा, बड़ा आर है तो राउंड है, पर बड़ा आर नहीं है तो इसका मतलब छोटा आर है, छोटा आर है तो राउंड है ही नहीं, राउंड नहीं है तो क्या झुर्रीदार है, मतलब राउंड मतलब गोल है। जब बड़ा आर है तो राउंड है मतलब गोल है, और जब बड़ा आर नहीं है तो फिर छोटा आर होगा, छोटा आर होगा तो मतलब झुर्रीदार है, दिमाग बैठा लिए ना। जब बड़ा वाई है तो मतलब येलो है, बड़ा वाई है तो येलो है, इसका मतलब पीला है, बड़ा वाई है तो येलो है मतलब पीला है, और जब बड़ा वाई है ही नहीं तो इसका मतलब छोटा वाई है, छोटा वाई है तो हरा है, फिर पीला तो है ही नहीं। दिमाग रखे जो असलियत में बड़ा हो तो समझ लीजिए प्रभावी लक्षण है, बड़ा हो तो पर सभी में दिमाग बैठेगा, जब बड़ा हो तो उसका लक्षण है और छोटा हो गया तो उसका लक्षण नहीं है। इसी तरीके से बड़ा आर है तो गोल है, या बड़ा आर नहीं है तो झुर्रीदार है, बड़ा वाई है तो पीला है, नहीं तो फिर पीला नहीं है, इसका मतलब हरा है। यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर मैंने गोल पीला दोनों ले लिया, मतलब गोल गोल भी हो पीला भी हो, मतलब गोल और पीला वाला प्रभावी लक्षण में आएंगे, इसलिए मैंने इसको प्रभावी लिखा, और झुर्रीदार हरा वाला आपका अप्रभावी लक्षण में आएगा, इसलिए मैंने यहाँ पर गोल पीला, गोल के लिए बड़ा आर, ये तो पहले कंडीशंस में दोनों को हम कॉम्बिनेशन कराएंगे तो इस तरह बी वन का नियम बनता है। और क्रॉसिंग जब कराए हैं पहले हम वाई को लिखेंगे, फिर इसमें से एक आर जाएगा, इसमें से एक आर, एक वाई एक आर, एक वाई एक आर। ध्यान दीजिएगा ऐसे हमें कॉम्बिनेशन करना है। तो मैंने इसको कैसे बनाया था ध्यान दीजिएगा, पहले मैंने एक बड़ा वाई बड़ा वाई, दो बार बड़ा वाई दो बार छोटा वाई लिख देना है, दो बार बड़ा वाई दो बार छोटा वाई, देखिए दो बार बड़ा वाई दो बार छोटा वाई, ऐसे लिख दिए मैंने। बॉक्स कैसे तैयार करना है, आप ऐसे करेंगे, चार बॉक्स पहले पहले पूरे तरह चौकोर बनाएंगे, चौकोर बनाने के बाद एक बार इसमें प्लस बना देंगे। देखिए चौकोर ऐसे आपने बनाया, इसमें एक बार आपको प्लस बना देना है, फिर एक बीच में इसमें, एक बीच में इसमें, और एक बीच में इसमें, एक बीच में इसमें, बस यही तरह से आठ खाने आपके, मतलब इस तरीके से चार चार खाने तैयार हो जाएंगे। बात समझ में आ गई होगी शायद। एक बार पूरा बनाएंगे, बीच में एक पाई, फिर एक बीच में लाइन, मतलब लाइन बीच बीच में, फिर एक एक लाइन बीच बीच में मार दीजिए, बस खत्म हो जाएगा, तो बॉक्स बन जाएगा। लिखने का जो ये लिखने का मैं तरीका बताया था, इसको कैसे बताया था, बड़ा वाई दो बार छोटा वाई दो बार, इस तरीके से लिख दिए। इसी तरीके से ऐसे भी लिख देना, बड़ा वाई दो बार छोटा वाई दो बार लिख दिया ना। अब एक बार बड़ा वाई एक बार छोटा आर, एक बार बड़ा वाई एक बार छोटा आर, एक बार ओ सॉरी are लिख रहे थे, वाई तो मैंने पहले लिख दिया, पहले वाई को लिखना है फिर आर को। तो वाई कैसे मैंने लिखा, बड़ा वाई बड़ा वाई छोटा वाई छोटा वाई, दो बार बड़ा वाई दो बार छोटा वाई, ऐसे लिखा और ऐसे भी लिख दिए। फिर एक बार बड़ा आर छोटा आर, बड़ा आर छोटा आर, ऐसे लिख दिया। सेम ऐसे इसमें भी लिखना है, बड़ा आर छोटा आर, बड़ा आर छोटा आर लिख दिया मैंने पूरा। और कॉम्बिनेशन कैसे करना होता है, हमने बोला पहले वाई को लिखिए फिर आर को लिखिए। अगर इसमें हम देखते हैं तो देखिए तो इसमें बड़ा वाई है और इसमें बड़ा आर है, मतलब वाई एक लेंगे तो एक दूसरा आर लेंगे, वाई वाई को नहीं करना है आपको, आर आर को, वाई एक वाई एक आर करिए। तो देखिए मैंने यहाँ वाई लिया तो यहाँ आर लिया, यहाँ का वाई यहाँ का आर, फिर यहाँ का देखते हैं वाई है तो यहाँ का भी आर है, दोनों बड़े बड़े हैं तो दोनों बड़े बड़े में लिखे दिए। यहाँ पर देखते हैं एक वाई है बड़े में और यहाँ का जो आर है बड़े में, तो ये भी हो गया। यहाँ का लेकिन वाई बड़े में है, यहाँ का आर छोटे में है, तो इस तरीके से हो गया। यहाँ पर देख रहे हैं तो आपका वाई छोटा है तो यहाँ का आर बड़ा है, तो वाई छोटा हो गया आर बड़ा हो गया। यहाँ का हम देख रहे हैं तो वाई बड़ा है और यहाँ का आर छोटा है, मतलब बड़ा है, दोनों बड़ा है तो दोनों बड़ा में हो गया, ठीक है, ये दोनों में बड़ा हो गया, ये चीज़ हो गया। यहाँ पर वाई जो है छोटा है लेकिन आर देखते हैं तो आर यहाँ बड़ा है, तो यहाँ पर हम वाई छोटा बड़ा आर लिख देते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आर देखते हैं, आर आपका छोटा है और यहाँ पर वाई आपका बड़ा है, मतलब why are आपका एक बार बड़ा why are है। तो इस तरीके से हम सारी चीज़ें दर्शाएंगे तो सब में दर्शाते चलेंगे। यहाँ पर एक बार लास्ट में देख लेते हैं, यहाँ पर वाई बड़ा है, यहाँ पर वाई छोटा है, वाई वाई आपका छोटा और आर इसमें का आर एक बार आर छोटा है, एक बार वाई इसमें छोटा है, इसमें आर, तो इस तरीके से why are combination करा के बना लेंगे, एक इसमें का एक इसमें का, मतलब चारों लिख देना है बस यार, कुछ ना समझ में आया तो आप ऐसे लिख, इनको दोनों को, इनको दोनों को यहाँ रख दीजिए, इनको दोनों को, इनको दोनों को यहाँ रख दीजिए, जिसके सीट पर जाए इधर से इसको रखो, इधर से इसको रख दो, कुछ भी अगर ना कर पाओ तो देखिए इसको उठाए रख दिए, इसको उठाए रख दिए, फिर हम यहाँ से क्या कहिए, इसको उठाए रख दिए और इसको उठाए रख दिए, फिर इसको उठाए मैंने रख दिए और इसको उठाए मैंने रख दिए। बस कुछ कर अब कर पाएंगे ही नहीं, बताइए, छांटने वाली कोई दिक्कत नहीं। <coughs> अब यार बताइए, इसको मैंने यहाँ से उठाया, यहाँ पर रख दिया और इसको उठाया यहाँ पर, जिसके सीध पे हो, इस वाले सीध पे थे, इस वाले सीध। फिर मैंने इसको यहाँ पर उठाया, ऐसे रख दिया और इसको उठाया पर रख दिया, फिर इसको मैंने उठाया यहाँ पर रख दिया, इसको उठाया यहाँ पर रख दिया। बस यार ऐसे करना है और कुछ भी नहीं करना है। तो अब कर लेंगे ना, अब कोई दिक्कत नहीं होगी। अब इसको छांटने का नहीं होगा, क्या कैसे करेंगे, पहले हम एक गोल पीला ढूंढ लेंगे, एक गोल है पीला कौन सा है, ठीक है। तो गोल पीला देखते हैं तो हमारा कौन सा है, वो पहले भी देखेंगे। गोल पीला का मतलब, गोल का मतलब आर और पीला का मतलब वाई, तो आर वाई लिख देंगे। और गोल हरा का मतलब आर भी होगा, हरा का मतलब छोटा वाई होगा, तो इसलिए लिख दिया। झुर्रीदार का मतलब छोटा आर और पीला का मतलब बड़ा वाई, और झुर्रीदार का मतलब छोटा आर, हरा का मतलब छोटा वाई, ऐसे लिख देंगे तो इसमें ढूंढने में दिक्कत नहीं होगी। आर वाई ढूंढिए जिसमें आर वाई हो, बड़ा आर वाई हो, तो देखेंगे बड़ा आर भी हो वाई भी हो, तो देखेंगे तो यहाँ पर जो जो लाल लाल टिक लगाए हैं, लाल कलर का देखिए वहाँ पर आपको नौ कलर दिख रहे होंगे, तो नाइन है, नौ बार दिखेगा। कैसे दिखेगा, चार इधर से और चार इधर से, लेकिन एक आमर रहेगा तो चार और तीन सात और एक आठ एक नौ, बीच में चार में चार कोने पे आएंगे तो कौन से कौन से पे रहेगा, ये चार आठ चार सात सात दो नौ तीन आपका। ये मैं गोल हरा को दिखा रहा हूँ, गोल हरा वाला आप नीले से देख सकते हैं, नीले से तो यहाँ पर देखेंगे गोल हरा, गोल हरा में बोल रहा है कि आर बड़े में हो वाई छोटे में हो, आर बड़े में हो वाई छोटे में, तो यहाँ पर तीन एक दो तीन, तीन कलर यहाँ हो गया। बाकी आपका जो वो झुर्रीदार पीला है इसको मैंने काले स्टिक लगाया, यहाँ पर लगाया है टिक, यहाँ पर टिक लगाया है, यहाँ पर टिक लगाया, ये ये ये, ठीक है, तो यहाँ पर लग गया, ये हो गया। एक आपका बन रहा है झुर्रीदार हरा, तो यहाँ पर जो लास्ट में है एक आपका यहाँ पर है ये वाला, देखिए ये वाला, ठीक है। तो इस तरीके से एक झुर्रीदार सारी चीज़ें यहाँ पर निकल गई हैं। अब देख रहे हैं तो नौ तीन तीन एक, नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक, इस अनुपात में आपको यहाँ पर मिलने वाला है अगली पीढ़ी में, मतलब अपव्यूहन के नियम में ये मिलने वाला है। तो मैंने ये सारी चीज़ें समझाया था, बहुत अच्छी तरीके से बताया था, एक बार रिकॉर्ड नहीं हुआ पर क्या करूँ, दोबारा मैंने कवर किया आपको। अब आपको इसको शायद बना लेंगे और ये प्रभावी प्रभावी समझ लेंगे। जब बड़ा हो तो प्रभावी, मतलब आप सोच लीजिए कि आप लंबे हो गए तो क्या आप बौने कहलाएंगे, नहीं कहलाएंगे। अगर आप बौने हैं तो आप बौने कहलाएंगे, क्योंकि उसमें लंबे होने का कोई अंश ही नहीं। आप जरा सा भी लंब लंबा हो गए, मतलब अगर आपके अंदर थोड़ा सा प्रभावी लक्षण आ गया, टी कैपिटल टी आप अगर हो गए तो स्मॉल टी की कहाँ वैल्यू रहेगी, क्योंकि आप थोड़ा सा बड़ा हो गए ना तब बौने कहाँ से होंगे। मतलब आप इतने लंबे नहीं हुए फिर भी लंबे तो हुए, तो आप लंबे कहलाएंगे। लेकिन अगर आपने लंबे का कोई अंश ही नहीं पाया, कैपिटल टी है ही नहीं आपके पास, स्मॉल टी है, मतलब छोटे हैं, तब आप बौने ही होंगे। ऐसे ही करना है। यहाँ पर प्रभावी लक्षण क्या होगा, प्रभावी लक्षण सॉरी, इसको आप जरूर अपने ग्रुप में शेयर कर दीजिए, हो सके चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन भी प्रेस कर देना। और इसकी वन शॉट में जो वीडियो मैं बना रहा हूँ तो अब आप बता दीजिए कौन सी वन शॉट की वीडियो और चाहिए, किस टॉपिक पर चाहिए, मैं उसकी वन शॉट की वीडियो जरूर लेकर आऊँ जिससे कि आपको लाभ हो। और ये अच्छी तरीके से तैयार कर लेना। ये तीनों रूल आपको दिखाना है, वहाँ पर लिखना है, ऐसे बनाना, थोड़ा सा लिखने का आप सीख लीजिएगा, जो भी लिखने का मैंने लेक्चर जो भी दिया उसको आप लिख सकते हैं कैसे सारी चीज़ें प्राप्त होंगी, ठीक है।
यहाँ लाल सफ़ेद रख के इसमें भी सब दर्शा सकते हैं चाहे तो। बड़ा हो तो प्रभावी, छोटा हो तो अप्रभावी, इसको हमेशा के लिए ध्यान देना। बड़ा आर हो तो गोल, नहीं तो फिर झुर्रीदार मतलब छोटा आर। बड़ा वाई हो तो येलो मतलब पीला, नहीं तो स्मॉल वाई का मतलब हरा, ऐसे आप समझ लेना। ओके, चलते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब जरूर कमेंट कर देना अच्छा लगे तो। और कमेंट नहीं करते हैं, बड़े वाले चैनल होते हैं ना, तभी आप कमेंट कर दीजिए, इससे चाहे बेकार ही समझाए लेकिन आप जरूर कमेंट कर देंगे, उसमें हम लाइक भी ठोक देंगे। किसी छोटे चैनल वाले को आप ज़रा भी प्रमोट नहीं करते हैं कि आप उसको समझाइए, उसको थोड़ा सा निर्दे-, उसको आप रिस्पॉन्स दे जिससे कि वो अच्छे तरीके से काम करे, लेकिन आप नहीं करते। ठीक है, आपकी इच्छा, जैसे भी आपकी मर्जी, लेकिन आप अगर अच्छा लगे तो कमेंट कर देना, आपकी इच्छा। ओके, एक मेरे सेकंड चैनल की लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जरूर एक चैनल को उसको सब्सक्राइब, बेल आइकन भी प्रेस कर देना, उसको भी सेकंड चैनल की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम है व्हाट्सएप जरूर कर देना। ओके, और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। Good luck.